हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाली हूँ। जी हाँ, मैं आज लेकर आई हूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट फाइव ऐसे क्वेश्चन जो कि गणित के क्वेश्चन हैं और जो व्यापम द्वारा पूछे ही पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। और इनकी patwari परीक्षा में आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है जो जैसे क्वेश्चन व्यापम में आ रहा है तो उससे मिलता जुलता पहला क्वेश्चन है, एक मोटर कार की पहिया 440 मीटर की दूरी, ठीक है, 440 मीटर की दूरी तय करने में हजार चक्कर लगाता है, पहिए का व्यास ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या ज्ञात करना है? पहिए का व्यास ज्ञात करना है, ठीक है, हजार चक्कर वो लगा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक मोटर कार की पहिया 440 मीटर की दूरी, तो यहाँ पर क्या हमें दिया है, 440 मीटर क्या दिया हुआ है, 440 मीटर की दी हुई है अपन को दूरी, ठीक है, 440 मीटर दी है हमें ये दूरी, ठीक है। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन, तय करने में हजार चक्कर लगा रहा था, ठीक है, चक्कर कितने लग रहे हैं, चक्कर लग रहे हैं हजार, ठीक है, हजार चक्कर लगा रहा है, ठीक है। तो एक चक्कर लगाने में कितना टाइम लगेगा, 440 बटे एक हजार, ठीक है, एक हजार इसको छोटा कर देते तो ये हमें मिल जाएगा पॉइंट फोर फोर, आ गया ये। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो ये जो हमने निकाला है तो चक्कर लगाना है, ठीक है। तो मान के चलिए ये चक्कर जब लगाएगा कोई चीज तो गोल गोल घूम रहा है, ठीक है, ये हो गया बीच में उसकी क्या त्रिज्या। तो जब उसने ये चक्कर लगाया है, ठीक है, मतलब ये जब पूरा घूम गया तो किसी गोले का जो ये, ये जो पूरा हिस्सा जब वो घूमता है तो वो क्या कहलाता है, उसकी परिधि कहलाता है, ठीक है। और परिधि बराबर क्या होता है, परिधि बराबर होता है टू पाई आर, ठीक है। ये टू पाई आर क्या होता है, परिधि का फॉर्मूला। तो हमें ये परिधि मिली है, सबसे पहले व्यास निकालेंगे तो पहले परिधि निकालेंगे। तो हमें ये जो मिला है, देखते हैं क्या मिला है, हमें मिल गया two pi r equal to point four four, ठीक है, ये मिल गया। अब हम क्या करेंगे, इसको इजी वे करते हैं। ये हो गया टू इंटू पाई की जो वैल्यू होती है वो होती है twenty two upon seven into r, नहीं मालूम पॉइंट फोर फोर, ठीक है, क्योंकि परिधि हमने निकाल ली, पूरा चक्कर लगाया तो हमने एक चक्कर की निकाली, मतलब ये पूरा जो एक चक्कर है घूमा वो कितने में घूमा, पॉइंट फोर फोर मीटर के आसपास, ठीक है। अब देखिए क्या करना है हमें, सिंपल इसको कर देना है सॉल्व।
ये हो जाएगा आपका बाईस दूनी चवालीस, मतलब आर को यहीं रखते हैं अब, और इन सबको हम ले जाते हैं इस तरफ। तो बाईस दूनी चवालीस इधर आएगा, सात चला गया ऊपर। अब आर क्या होती है, त्रिज्या, ठीक है, तो त्रिज्या होती है व्यास का आधा, ठीक है, तो हम व्यास का आधा लिख सकते हैं इसको D upon two, D upon two equal to point four four upon forty four into seven, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डी को यहीं रखेंगे क्योंकि हमें डी निकालना है। डी क्या होता है, यहाँ पे जो डी है वो होता है व्यास, ठीक है, और व्यास का आधा क्या होती है, त्रिज्या होती है। तो क्या करेंगे हम, डी को यहीं रखते हैं और इसको ले जाते हैं point four four upon four four into seven into two, ठीक है। अब ये फोर फोर से क्या हो गए, कैंसिल हो गए। अब पॉइंट जो बचा है उसको हम नीचे करके हंड्रेड कर देंगे, ये हो गया हंड्रेड इंटू फोर्टीन, ठीक है। अब क्या करें अपन, आगे देखें क्या करेंगे। फोर्टीन है तो इसको छोटा कर देंगे, तो जब हंड्रेड को नीचे से हटाएंगे तो क्या बन जाएगा ये पॉइंट फोर्टीन। तो हमारा जो डी है वो कितना आ गया, कितना आ गया ये point four four, point one four, ठीक है। मतलब हमारा जो, अ, व्यास है, व्यास हमें कितना मिल गया, पॉइंट वन फोर, ठीक है। और ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। तो आया ही समझ में, ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। इससे मिलता जुलता क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। अब चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। चलिए तो दूसरा क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि ए बी सी एक काम को, ए बी सी एक काम को पूरा करने में चार सौ अस्सी रुपए का ठेका लेते हैं, ठीक है। चार सौ अस्सी रुपए में क्या करते हैं, ठेका लेते हैं। ए बी एक साथ मिलकर उस काम को, ठीक है, जो ए बी है, ए बी एक साथ मिलकर उस काम का एक बटे चार भाग क्या कर लेते हैं, पूरा कर लेते हैं, तथा शेष बचा भाग सी को अकेला करना पड़ता है। तो सी को कितनी मजदूरी मिलेगी आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपन लोग। तो सबसे पहले देख लेते हैं ए बी सी एक काम को पूरा करने में कितना ले रहे हैं, चार सौ अस्सी का, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन लोगों ने तीनों ने मतलब ऐसा लिख सकते हैं ए, ठीक है, ए प्लस बी A plus B plus C क्या किया इन तीनों ने? चार सौ अस्सी रुपए में क्या लिया है? ठेका लिया है काम करने का, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? ए और बी एक साथ मिलकर उस काम का एक बटे चार भाग कर लेते हैं, ठीक है। मतलब ए और प्लस बी दोनों ने मिलकर किया ना, ए प्लस बी इन दोनों ने जो मिलकर काम किया वो कितना किया? वन बाय फोर भाग, ठीक है। वन बाय फोर भाग क्या कर लिया? काम कर लिया। अब शेष बचा भाग, मतलब अब जो शेष भाग बचा है, शेष बचा भाग कौन करेगा? सी करेगा, ठीक है। तो शेष भाग कैसे निकालते हैं हम? One by four minus one, ये हो गए सी की वैल्यू निकालेंगे तो ये हमें मिल जाएगा, आ, क्या मिल गया ये हमको? वन हो जाएगा फोर वन जा फोर, फोर में से बन गया थ्री, थ्री अपॉन फोर, किसकी वैल्यू आ गई? सी की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, आ, इन सब का बचा काम जो सी अकेला करता है तो सी को कितनी मजदूरी मिलेगी हमें निकालना है। तो अब तीनों मिलकर काम कर रहे थे तो ए प्लस बी ने तो अपना कर लिया, तो ए प्लस बी ये हो जाएगा रेशियो मतलब अनुपात सी। ए प्लस बी का काम है एक बटे चार और इनका काम है तीन बटे चार। अब वही प्रोसेस इनका निकाल लेंगे एलसीएम, ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, ये हो जाएगा वन थ्री जा वन। तो हमारे पास जो आंसर आया आएगा, पहले इसको सॉल्व छोटा करके ये आ जाएगा, ये यहाँ गया फोर वन जा फोर और वन से वन से ही जाएगा तो आपका आएगा वन रेशियो थ्री, ठीक है। कितना आ गया ये? वन रेशियो थ्री। अब हमें सी का भाग निकालना है, ठीक है। ये बी का भाग आ गया, ये सी हो गया, ठीक है। तो चलिए सी का भाग, सी का भाग, सी का भाग निकालेंगे तो सबसे पहले ठेका कितने में लिया था? चार सौ अस्सी में। तो जब हम ऐसे वाले क्वेश्चन करते तो ये देखते कि पूरा क्या था, तो पूरा था चार सौ अस्सी इंटू सी की वैल्यू निकालनी है तो ये सी की है अपनी, ये सी हो गई, ये बी, तो सी की जगह रख दिया थ्री और आ, नीचे लिख दिया दोनों का प्लस यानी वन प्लस थ्री, ठीक है। वन प्लस क्या हो गया? थ्री, तो वन प्लस थ्री क्या बचेगा आपके पास? ये हो गया आपका चार सौ अस्सी इंटू थ्री अपॉन फोर, ठीक है। अब क्या क्या होगा जी, अब इसको अपन लोग कैंसिल कर देते हैं। आ, कैसे करेंगे कैंसिल? वन से ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, ये जीरो, ये होगा बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ रुपए, ठीक है। तो सी को कितनी मजदूरी मिलेगी? जो सी को मजदूरी मिलेगी वो मिलेगी तीन सौ साठ रुपए, ठीक है। तो समझ में आया आपको ये वाला? चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो कि संबंधित है परसेंटेज से, प्रतिशत से, जिसका एक वीडियो मैं पहले ही बनाकर डाल चुकी हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। चलिए, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखें ध्यान से। एक समारोह में 700 पुरुष और 500 महिलाएं और एक समारोह में 500 महिलाएं हैं, 700 पुरुष हैं और 800 क्या हैं, बच्चे हैं। एक भवन में शामिल हुए हैं, जिनमें से 20 प्रतिशत कौन है? जिनमें से 20 प्रतिशत हैं पुरुष, 40 प्रतिशत हैं महिलाएं और 10 प्रतिशत हैं बच्चे। और वो कौन थे? भारतीय थे। उपस्थित गैर भारतीयों की प्रतिशत संख्या बतानी। मतलब इस क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि जो सात सौ, पाँच सौ और आठ सौ मिला के कुल कितने हो गए? दो हजार लोग। दो हजार लोग में आपको गैर भारतीय बताने, ठीक है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले शुरुआत कैसे करते हैं तो देखते हैं। सात सौ है क्या यहाँ पे, सात सौ है मेल यानी कि पुरुष, ठीक है। और पाँच सौ है फीमेल मतलब महिलाएं, ठीक है। और लड़के, लड़के कितने हैं? आठ सौ, ठीक है। तो सबसे पहले तो इनका टोटल देख लेते हैं। तो ये इन सब का टोटल क्या बन रहा है, सात सौ प्लस आठ सौ प्लस पाँच सौ, ठीक है। ये बन गया अपने पास दो हजार। तो टोटल लोग कितने हैं, दो हजार लोग हैं टोटल, ठीक है, पूरे। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिर से देखें, बीस प्रतिशत है पुरुष, ठीक है, ये बीस प्रतिशत है पुरुष, चालीस प्रतिशत महिला और दस प्रतिशत बच्चे। तो हम क्या करेंगे, इनका अलग से प्रतिशत निकाल लेते हैं। चलो पहले निकालते हैं, पहले हम निकालते हैं पुरुष का प्रतिशत, ठीक है। पुरुष का प्रतिशत कैसे निकालेंगे, पुरुष का प्रतिशत सात सौ, ठीक है, सात सौ हो गया, उसका बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत मतलब बटा सौ, कितना आ गया, सौ से ये जीरो से ये जीरो कट गया, एक सौ चालीस। फिर महिला का महिला का कितना है? पाँच सौ, पाँच सौ का चालीस प्रतिशत यानी कि चालीस बटे सौ, ये हो जाएगा जीरो से जीरो कट जाएगा, ये आ गया पाँच सौ के बीस, दो सौ, और लास्ट अपना हो जाएगा लड़के, लड़के का कितना हो गया आठ सौ, आठ सौ, लड़कों का कितना प्रतिशत है? दस प्रतिशत, ठीक है, तो लड़कों का दस प्रतिशत ये हो गया अस्सी, ठीक है। ये हमने निकाल लिया पुरुष, महिला और लड़कों का क्या निकाल लिया, प्रतिशत निकाल लिया, ठीक है। अब इन सबको हम क्या करेंगे, जो हमने निकाला है मेल का, फीमेल का और चाइल्ड का, ठीक है, इन सब का प्लस करके टोटल में से हमें घटाना है। तो चलो इन सब का प्लस करते हैं। Total one forty plus two hundred plus eighty, इसको माइनस करेंगे हम टोटल जितने भी हैं भारतीय और गैर भारतीय उन सबका टोटल में से हम ये जो संख्या है वो माइनस करेंगे, ठीक है। चलो आप इसको इसको हम इस तरफ भी लिख सकते हैं क्योंकि संख्या कभी माइनस में नहीं आ सकती, क्योंकि ये माइनस आता है तो उस माइनस लिखा नहीं जाएगा। तो इन सब का जो हम टोटल करेंगे वो कितना आएगा, ये आ जाएगा जीरो पंद्रह सौ, अपन ने लगभग कर लिया तो इसको कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं अपन लोग। ये हो जाएगा आपका जीरो और ये हो गया आपका चार, जीरो चार दो और एक तीन प्लस एट्टी, ठीक है, ये हो जाएगा माइनस टू थाउजेंड। अब ये आपका टोटल कितना आ रहा है, ये हो जाएगा जीरो आठ चार बारह की दो हाथ में एक, चार सौ बीस इक्वल टू टू थाउजेंड, ठीक है, minus two thousand. Minus two thousand को अपन आ, कर लेते हैं, कितना आएगा, दो हजार में से चार सौ बीस आपको घटा देना, तो अपन को मिल जाएगा पंद्रह सौ अस्सी, ठीक है, पंद्रह सौ अस्सी अपन को मिल गया। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से सुनो। तो मतलब ये जो पंद्रह सौ अस्सी आया है, ठीक है, इसमें से हम निकालेंगे गैर भारतीयों की संख्या। तो कैसे निकालेंगे गैर भारतीयों की संख्या, टोटल हमने निकाल ली, मतलब जो अपने पास ये जो आई है संख्या, ये आई है गैर भारतीयों की, ये आ गए गैर भारतीय, ठीक है। चलो अब इनका प्रतिशत निकालना है, तो गैर भारतीयों का प्रतिशत निकालते हैं अपन, ठीक है, कैसे निकालते हैं, गैर भारतीयों का परसेंटेज कैसे निकालते हैं? गैर भारतीयों की संख्या और जितने लोग थे उन सबका कुल इंटू हंड्रेड, ठीक है ना। तो वही सिंपल सा zero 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 और जीरो, ये आ गया आपका टू सेवन जा फोर्टीन और टू नाइन जा एटीन। तो ये जो गैर भारतीय आ गए, गैर भारतीय मतलब गैर इंडियन, ठीक है, गैर इंडियन का जो परसेंटेज है वो कितना हमें मिल गया, सेवेंटी नाइन परसेंटेज हमें मिल गया, ठीक है। तो आशा करती हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और यकीन मानिए कि ऐसे ही क्वेश्चन व्यापम में आ रहे हैं और इनसे मिलता जुलता ही क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है ना। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके, तो शुरुआत करते हैं। एक आदमी या दो महिलाएँ या चार लड़के किसी कार्य को चालीस दिनों में कर सकते हैं। तो एक आदमी, अब यहाँ पे देखो क्या है, ठीक है, कैसे करना है अपन लोग इसको करते हैं, ठीक है। चलो, तो क्या कह रहा है, एक आदमी, एक महिला और एक लड़का एक साथ मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करेंगे, ठीक है। तो इसमें ज्यादा घबराने वाली बात नहीं है। तो इन इन सवालों में क्या करते, किसी एक के इक्वल मान के चलते, जैसे मान के चलते हैं ये क्या मान के चलते हैं, एक जो अपने पास दिया है, मान के चलो कि एक महिला, ठीक है, एक महिला बराबर है एक बटे दो आदमी के, ठीक है ना। इसी प्रकार एक लड़का बराबर है एक बटे चार आदमी की, ठीक है। क्योंकि हमने ऐसा की, देखो यहाँ पे दो महिलाएँ थी, जब एक आदमी के बराबर लगेंगे एक महिला हो जाएगी एक बटे दो। ऐसे प्रकार यहाँ चार लड़के थे, जब एक आदमी के बराबर रखेंगे तो एक लड़का हो जाएगा एक बटे चार आदमी के बराबर, ठीक है ना। ये हो गया। अब क्या करना है हमें, क्वेश्चन क्या कर रहा है कि आ, हम अपन को कि एक आदमी, एक महिला और एक लड़का एक साथ मिलकर उसी काम को कितना दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम आप इसको इस तरफ रखेंगे, यहाँ पे होगा एक महिला वाला जी है, ठीक है ना, ये हमें दिया है, तो इसकी जगह पे हम इनकी वैल्यू पुट करते हैं, ठीक है। जो एक ये दिया है क्या है, आ, मेल, फीमेल और चाइल्ड, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं एक आदमी, एक आदमी तो अकेला ही था। अब एक फीमेल की जगह क्या है, दो आ, एक बटे दो आदमी है, ठीक है। ये बस ध्यान देने वाली बात है अपन को, ये ध्यान देना है। एक महिला के बराबर एक बटे दो, तो जहां पे महिला एक थी वहां पे अब क्या हो जाएगा, एक बटे दो प्लस अब एक चाइल्ड, एक लड़का कितने के बराबर है, एक बटे चार आदमी के बराबर है, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, वही एलसीएम वाली प्रोसेस हम लेंगे, ठीक है। तो एलसीएम निकालेंगे, कितना आएगा, फोर आएगा इसका, ठीक है। और ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा वन, ठीक है। तो हमें कितना मिल गया, ये ये मिल गया सात बटे चार, ठीक है, सात बटे चार मिल गया। अब क्या करना है अपन को, क्वेश्चन में क्या करेंगे, जब हम काम वाले करते तो ये क्या होते, काम उल्टे पड़ जा, उल्टा लिखना पड़ता है इसको। कैसे, मतलब जो काम है ये हो जाएगा चार बटे सात के बराबर, ये हो गया एक। अब ये डबल रेशियो आ जाएगा, ये हो गया बीस और ये हो गया एक्स, मतलब चार बटे सात हमने निकाल लिया क्वेश्चन के अनुसार कि एक आदमी, एक महिला और एक लड़का एक साथ मिलकर उसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, ठीक है। और आगे दिया था एक महिला, एक आदमी, दो महिलाएं और चार लड़के किसी कार्य को बीस दिन में कर सकते हैं, ठीक है। तो बीस दिन में कर रहे हैं तो ये हो गया आपका दिन वाला, ठीक है, ये हो गया बीस दिन, ये एक्स हो गया, ये चार बटे सात हमने उसका पूरा काम निकाल लिया। तो ये काम, ये काम, ये दिन और ये दिन हो गए, ठीक है। अब वही सिंपल जो हम करते आए थे, चार बटे सात बटे एक रहेगा तो उसकी कोई वैल्यू नहीं रहने वाली है, ठीक है। यहाँ पे अपन रख देते हैं बीस अपॉन एक्स, ठीक है ना। तो अब अपन क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालनी है हमें। तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, जो हम करते हैं सवाल उसी तरह से करते हैं, ठीक है। एक्स की वैल्यू मतलब अब सीधा सीधा अपन इसको कर देते हैं twenty into seven upon four, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका चार पंचे बीस, सात पन्ना पैंतीस, ठीक है। एक्स ये क्या आ गया हमारा दिन आ गया, ठीक है। ये आ गया आपका आंसर। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन। अब ठीक है, तो ये हमारे कुछ क्वेश्चन हैं जो व्यापम द्वारा पूछे जा रहे हैं और ये पहला भाग है। दूसरा भाग भी मैं जल्द ही लेकर आऊंगी, उसमें भी मैं यही बताऊंगी कि व्यापम किस तरह के सवाल पूछ रहा है और जिनकी patwari में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।